इस लेक्चर में आपको मैं विजुअल स्टूडियो कोड के अंदर बेसिक सेटिंग दिखाने वाला हूँ, जो थोड़ी एडवांस लेवल की है, but you will learn this with me. आपने क्या करना है, अपने स्टार्ट में जाना है, यहाँ पे जाके VScode को आपने ओपन कर लेना है, ठीक है। ये मैंने ओपन कर लिया अपना VScode, और मैं यहाँ से स्क्रीन इसकी फुल कर लेता हूँ, डोंट शो अगेन, और मैं यहाँ पे डायरेक्टली एक्सटेंशन पे चले जाता हूँ। बाकी वो जो भी कह रहा है उसको आप छोड़ें, फ़िलहाल के लिए आप टेंशन ना लें, मैं आपको बड़ा डिटेल में ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं वो बताने वाला हूँ, ठीक है। आपने चले जाना है एक्सटेंशंस के अंदर। एक्सटेंशन के अंदर आपने एक एक्सटेंशन करनी है जिसका नाम है प्रीटियर। जस्ट अ मिनट, स्पेलिंग का कोई झोल मेल है, प्रीटी Prettier, P R E double T I E R. सबसे पहले ये वाली एक्सटेंशन आपने इंस्टॉल कर लेनी है, मैंने की हुई है, मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके से इंस्टॉल होती है। जब आपके पास कोई भी एक्सटेंशन आप इंस्टॉल करने वाले होते हैं तो आपने एक्सटेंशन के बटन पे जाना होता है, एक्सटेंशन का ये ना यहाँ पे नाम लिखना होता है, प्री टी डबल टी के साथ है, ये हमेशा मेरे से स्पेलिंग मिस्टेक हो जाती है। तो आपने सबसे पहले जो एक्सटेंशन इंस्टॉल करनी है इसका नाम है प्रिटियर, ठीक है। एक ये वाली एक्सटेंशन कर ली। दूसरी जो आपने करनी है वो है VScode icons, ठीक है। तो ये दूसरी आपने ये वाली इंस्टॉल कर लेनी है एक्सटेंशन। ये इसी तरीके से जैसे आपके मोबाइल के अंदर एप्पल स्टोर होता है और या आपके पास गूगल प्ले स्टोर होता है और आपके पास कुछ एक्स्ट्रा ऐप्स होती हैं अपने मोबाइल की एफिशिएंसी को इम्प्रूव करने के लिए, तो इसी तरीके से VScode के अंदर आपके पास डिफरेंट किस्म की एक्सटेंशंस होती हैं विजुअल स्टूडियो कोड के अंदर, जो मैंने आपको पहले भी बताया था इंस्टॉलेशन के दौरान कि आपने ये वाला सॉफ्टवेयर करना है, तो आप यहाँ से इसको ऐड कर लेंगे, ठीक है। फिर आपकी जो बहुत आला होती है वो होती है कि मतलब कमाल का अगर आपने लुक बनानी है ना, तो यहाँ पे जेली फ़िश की एक थीम होती है, तो आपने वो भी यहाँ पे कर लेनी है, जेली फ़िश थीम। ये मेरे पास आ गई है। इससे क्या होगा, आपकी किलर लुक बन जाएगी VScode की। ये देखें क्या कमाल लुक बन गई है। इससे बेसिकली होता क्या है, जब आप कोडिंग कर रहे होते हैं ना, तो आपके जो इर्द गिर्द वाले हैं वो परेशान हो जाते हैं कि यार ये बंदा तबाही कोडिंग कर रहा है, तो ख़ुद को भी अच्छा फील होना ज़रूरी है। तो आप जैसे इस इस थीम को करेंगे तो आपके पास कुछ इस तरीके से कलर्स आने लग जाएंगे। इसका फ़ायदा क्या होगा ये मैं आपको आने वाले लेक्चर्स के अंदर बताने वाला हूँ, ठीक है। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। फिर इसके बाद अगर आप इस थीम से सेटिस्फाइड नहीं हैं तो आप एक और थीम कर सकते हैं जिसका नाम है गिटहब themes. तो गिटहब की आप पूरी के पूरा का पूरा जो थीम पैक है उसे आप इंस्टॉल कर लें। यहाँ पे जाके मैं गिटहब थीम्स को इंस्टॉल कर लेता हूँ। जैसे मैं इंस्टॉल करता हूँ तो यूजुअली आपके पास ये डिफरेंट किस्म के जो मोड्स हैं वो आ जाते हैं। तो आप डार्क डिफ़ॉल्ट अगर कर लेंगे तो ये भी बेस्ट है, but there are many other colours themes जो आप इसमें से देख सकते हैं। थीम क्या करती हैं, आपकी अपीयरेंस को अच्छा कर देते हैं। तो ये कुछ चीज़ें मैंने आपको बताई हैं। इसके अलावा कुछ और भी थीम्स हैं जो मैंने ऑलरेडी आपको बता दी हैं python ka chilla के बेसिक कोर्स के अंदर। यहाँ पे आज की असाइनमेंट आपके सामने आती है जो नेक्स्ट लेक्चर में आपको और भी अच्छे तरीके से सीखने में मदद करेगी। असाइनमेंट ये है, लिख लें, नोटबुक्स मैंने इस वजह से कही थी। असाइनमेंट ये है आज की, आपने इस वीडियो के नीचे कमेंट करना है कि आपको मैंने कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट थीम्स इंस्टॉल करवाई हैं python ka chilla के अंदर जो हमारे इस कोर्स का प्री रिक्विजिट था। कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट थीम्स हम, सॉरी एक्सटेंशंस की हैं, not themes, कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट एक्सटेंशंस मैंने इंस्टॉल करवाई हैं आपको python ka chilla के अंदर, और वो आपने कमेंट सेक्शन के अंदर लिखना है उनको पूरी के पूरों को एनलिस्ट करके। और अगर आप वो पूरी की पूरी एनलिस्ट करते हैं that's, that shows कि आपने ये काम किया हुआ है, ठीक है। और मुझे पता है मैं कौन सी थीम्स यूज़ करता हूँ और कौन सी थीम्स एक्सटेंशंस यूज़ करता हूँ और एक्सटेंशंस आपसे यूटिलाइज़ करवाता हूँ, so you will know that, ठीक है। अब जिसने काम नहीं किया होगा वो आए बाएँ शाएँ करेंगे, जिन्होंने किया होगा वो कुछ भी नहीं करेंगे। Means to say they already done a lot of things. अच्छा, यहाँ पे एक क्वेश्चन आपसे, और आज के लेक्चर का जो बेसिक इख्तिताम है, लास्ट वाले पाँच मिनट आपके क्वेश्चन आंसर्स के होंगे, उनके मैं आंसर्स दूंगा। लेकिन उससे पहले जो मेन चीज़ अब आपसे मैं पूछने वाला हूँ वो ये है, आप किस सिटी से हैं इस वक्त और कहाँ पे हैं, ये कमेंट सेक्शन में अगर बता देंगे that would be great. इससे क्या होगा, लोगों को पता चलेगा कि आप कहाँ कहाँ से हमें आज सुन रहे हैं। दुनिया के किसी भी कोने से आप हों, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। सिटी का नाम बता दें, that's enough, या साथ में कॉमा कंट्री का नाम लिखते हैं। फॉर एग्जांपल जर्मनी, मतलब मैं कह सकता हूँ कील जर्मनी, तो आप अपना लिख सकते हैं आप कहाँ से हैं और कंट्री का नाम क्या है। इससे क्या होगा, हमें थोड़ा सा कम्युनिटी का एडेड बेनिफिट मिल जाएगा। बाकी मैंने कोर्स की रजिस्ट्रेशन ओपन कर दी है, आप उस पर रजिस्टर करवा सकते हैं और आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। क्या ख्याल है, समझ आ रही है ना? होपफुली आपको आ रही होगी।